नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। गुरुवार को स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 का रिपोर्ट घोषित कर दिया गया, जिसके बाद से ही बिहार की सियासत गर्मा गई है। बिहार में बयानबाजी शुरू हो चुके हैं। सबसे पहले आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने Nitish Kumar पर हमला बोला, तो अब उनके छोटे बेटे Tejashwi Yadav ने भी सीएम Nitish Kumar पर तंज कसा है। Tejashwi Yadav ने सीएम Nitish Kumar को बधाई दी है और इसलिए बधाई दी है क्योंकि patna गंदगी के मामले में नंबर वन पर आया है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि चलिए कहीं तो आप नंबर वन आए। सबसे पहले आपको वो ट्वीट दिखाते हैं, आप ट्वीट में देखिए जिसमें Tejashwi Yadav ने लिखा है कि देश में patna को गंदगी में नंबर वन स्थान मिलने पर 15 वर्षों के माननीय मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar जी को कोटि कोटि बधाई। चलिए 15 वर्षों में कहीं तो नंबर वन स्थान प्राप्त किया। आपको बता दें कि गुरुवार को जब स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020 पेश किया गया तो उसमें patna बिल्कुल ही फिसड्डी साबित हुआ है। आप यूं कह सकते हैं कि बिहार ही फिसड्डी साबित हुआ है। सैतालीस निकायों में से बिहार का जो नंबर है काफी ज्यादा कम रहा और गंदगी के मामले में नंबर वन रहा। इसी को लेकर अब सीएम Nitish Kumar पर तंज कसे जा रहे हैं। Tejashwi Yadav ने उन्हें इसको लेकर बधाई दी है। तो लालू यादव ने आज सुबह सुबह ट्वीट कर Nitish Kumar पर हमला बोला था, जिसमें उन्होंने एक फोटो भी ट्वीट की थी और उस फोटो में बिहार के जितने भी शहर हैं उसका नंबर लिखा हुआ था और गंदगी के मामले में बिहार के जितने भी शहर हैं वो नंबर वन पर आए थे। इसको लेकर लालू प्रसाद यादव ने सीएम Nitish Kumar से ये पूछा था कि क्या इसका जिम्मेदार भी आप मुझे ही बताएंगे, क्योंकि आपको याद होगा जब भी बिहार में किसी भी चीज़ों का जिक्र होता है या किसी ऐसे कार्यों का जिक्र होता है जिसमें patna या फिर पूरा बिहार जो है पीछे रहा हो, तो उसका दोष जो है कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल पर मढ़ दिया जाता है, या फिर यूं कह सकते हैं कि अब तक जितनी बार सीएम Nitish Kumar जनता के बीच जाते हैं तो उन्हें एक तरीके से डराने की कोशिश करते हैं कि लालू प्रसाद यादव का कार्यकाल ऐसा था और हमने आपको ये ये दिया है, अगर लालू प्रसाद यादव की सरकार वापस आती है तो फिर आपको उन उन दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं एक डराकर जो राजनीति Nitish Kumar की तरफ से की जा रही थी उसको लेकर लालू प्रसाद यादव ने ये बड़ा हमला बोला और सीधे सीधे ये सवाल पूछ दिया है कि इसके जिम्मेदार आखिर कौन है, ये आप जरूर बताइए। और अब Tejashwi Yadav ने भी सीएम Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कह दिया है कि चलिए 15 वर्षों की सरकार में कहीं तो आप नंबर वन पर आए हैं। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।